adenium में अभी फ्लावरिंग चालू है, बहुत ही अच्छे फूल आ रहे हैं, सुंदर फूल आ रहे हैं। दोस्तों ठंड अधिक नहीं है, इस कारण से अभी इनमें फ्लावरिंग अच्छी हो रही है और कलियां भी आ रही हैं इसमें, फ्लावर गिरते हैं और फिर कलियां नई वाली आ जाती हैं और खिलते रहते हैं। कुछ तीन चार प्लांट्स को छोड़ करके सारे एडेनियम्स के प्लांट मेरे अच्छे फ्लावरिंग कर रहे हैं। और दोस्तों आज मैं आपको गार्डन की पूरी अपडेट देता हूं मेरे, और साथ ही बात करूंगा गुलदाउदी की। लेकिन सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको जो भी मैं वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन जल्द मिल जाए। दोस्तों सोहन का प्यार भरा नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Patwa Gardening में। दोस्तों इस समय बोगनवेलिया में हैवी ब्लूमिंग हो रही है, हर ब्रांच में फूल खिले हुए हैं। दोस्तों आज मैं आपको मेरे गार्डन की और भी अपडेट्स देता हूँ। बोगनवेलिया तो फूलों से भरा हुआ है और ये देखिए डहलिया भी कितना अच्छा लग रहा है, ये बड़े बड़े फूल हैं, ये हाथ में नहीं आता ये वाला फूल। डहलिया की सुंदरता अपने चरम पर है, अच्छी हैवी फ्लावरिंग हो रही है। और ये डहलिया के फूल मुझे बहुत ही प्रिय हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इन्हें ढूंढ ढूंढ करके लाता हूँ कलर इनके। ये लाइट पिंक कलर देखिए, इसमें एक ही पौधे में पांच फूल खिले हुए हैं और इसमें कलियां अलग हैं, खिलने वाली हैं जो। और ये यहाँ देखिए एक ही पौधे में ये तीन फूल एक साथ खिले हुए हैं। और दोस्तों सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये फूल छः से आठ दिन तक के ऐसे ही खिले ही रहते हैं। और ये यहाँ देखिए कनेर भी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। और ये मैं आपको बोगनवेलिया फिर से दिखाता हूँ। ये देखिए पूरे प्लांट देखिए आप, मेरे सारे प्लांट्स में अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। ये प्लांट मेरे एक साल के हो गए हैं, मैंने इन्हें कटिंग से ही लगाया था। कुछ प्लांट्स मैंने नर्सरी से लाया था और कुछ कटिंग से लगाया था। ये सब अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। और कुछ मैंने यहाँ पे जाफरी गेंदा भी लगाया हुआ है। ये देखिए जाफरी गेंदा के प्लांट भी अच्छे फ्लावरिंग कर रहे हैं। और ये गोमफ्रोना के प्लांट्स ये भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं और शुरू से अभी तक के ये जो है इसके फूल बहुत दिन तक टिके रहते हैं। और ये पिटूनिया भी ब्लूमिंग कर रहा है देखिए। और यहाँ पर हाइब्रिड गेंदा लगा हुआ है। और यहाँ पे कुछ कटिंग से लगाए हुए मेरे ये कैलेंडुला के प्लांट लगे हुए हैं। और ये जीनिया के चार पांच कलर लगे हुए हैं, बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इनमें भी। ये तो मैं नर्सरी से लाया था और ये तो मैंने ऐसे ही लगा दिया था। और ये देखिए बिगोनिया, बिगोनिया भी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है और इसके पौधे अच्छे चल रहे हैं। और यहाँ पर हाइब्रिड मेरीगोल्ड भी लगा हुआ है। और रोज़ फ्लावर भी बहुत ही अच्छा चल रहा है। ये देखिए सारे प्लांट्स में मेरे फ्लावरिंग हो रही है। एक समय ऐसा भी था जिन पौधों पर एक भी फ्लावर नहीं थे। तो दोस्तों इंतज़ार का फल बहुत मीठा होता है और आज मैं बहुत ही देख देख करके इनको बहुत ही खुशी होती है, बहुत ही हमें अच्छी प्रसन्नता मिलती है। और दोस्तों पौधों की केयर करते रहिए, निराश ना हो, क्योंकि ये अपनी समय पर ही फ्लावरिंग करते हैं। और यहाँ पर ये डायंथस भी अच्छा खिल रहा है। ये देखिए सारे मेरे ये कटिंग से लगे हुए प्लांट्स हैं और ये सभी में अच्छी फ्लावरिंग हो रही है।
और दोस्तों, इस तरह की फ्लावरिंग पाने के लिए हमें थोड़ी मेहनत तो करनी ही पड़ती है। रोज़ सुबह शाम एक एक घंटा इनको देंगे तो भी काफ़ी होता है। दोस्तों, अच्छी फ्लावरिंग पाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है मिट्टी का कोरस होना। मिट्टी में अगर आपका पानी नहीं रुक रहा है तो किसी प्रकार की कोई शिकायत नहीं आएगी। पर्याप्त मात्रा में आपने फर्टिलाइज़र दिया है, उसके बाद भी आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र देना बहुत ज़रूरी है। हफ्ते में, पंद्रह दिन में इन्हें फंगस या एफिड से बचाने के लिए फंगिसाइड और इंसेक्टिसाइड्स का प्रयोग ज़रूर करें। नीम ऑयल का दस दिन में प्रयोग करें। जब फ्लावरिंग चालू हो जाए तो फूलों के ऊपर इसमें स्प्रे ना करें, नहीं तो अच्छे नहीं दिखाई देते हैं। और दोस्तों, अब बात करते हैं गुलदाउदी की। गुलदाउदी के चेहरे पर हल्की हल्की मुस्कान आने लगी है। ये सारे पौधे मेरे कटिंग से लगाए हुए हैं और देखिए कितना अच्छे खिले हुए हैं, कितना अच्छी ब्रांचेस निकली हुई हैं। और दोस्तों, इनमें एक महीने से अधिक फ्लावरिंग नहीं होती है, लेकिन इसमें मेहनत हमें आठ महीने करनी पड़ती है। जब एक साथ फ्लावरिंग होती है तो मन की प्रसन्नता की सीमा नहीं रहती। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए मुझे। दोस्तों, अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।